नमस्कार दोस्तों, vle society में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप एक आधार कार्ड धारक हैं या आपके परिवार में किसी का आधार कार्ड बना हुआ है और आपका आधार नंबर खो गया है या आधार खो गया है, उसका आधार नंबर भी आपको याद नहीं है, कहीं पे भी आपके पास उसका कोई भी प्रूफ नहीं है, एनरोलमेंट रसीद वगैरह भी नहीं है, और आप चाहते हो कि बिना आधार नंबर के नाम से आपका जो है आधार कार्ड कैसे डाउनलोड हो, कैसे आपको पता चले कि आपका आधार नंबर क्या है, कहाँ से डाउनलोड होगा, तो दोस्तों ऐसे में आप सभी के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है, बहुत अच्छी खबर है कि यूआईडी ने एक नई सेवा शुरू की है, जिसके ऊपर से आप जो है यूआईडी के ऑफिशियल वेबसाइट पे अपने नाम का उपयोग करके अपना आधार कार्ड सर्च कर सकते हो, आधार नंबर जान सकते हो, अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हो, कुछ कॉमन सिंपल से स्टेप्स को पूरा करके। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा कि कैसे आपको जो है बिना आधार नंबर के अपना आधार कार्ड डाउनलोड करना है नाम के ज़रिए से। तो और अगर आपका आधार कार्ड नहीं बना हुआ है और आपको इनरोलमेंट आपने करवाया था, उसका रसीद वगैरह का भी आपके पास नहीं पता है, इनरोलमेंट नंबर जानना चाहते हो, कैसे पता करोगे, वो सारी चीज़ें बताऊंगा। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन जरूर दबाइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ बाकी दोस्तों को पहुंचाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर vle society mobile app पे नहीं है तो ज़रूर ज्वाइन करिएगा, वहां से आप डायरेक्टली हमसे कोई भी सवाल पूछ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों वैसे तो मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको इसका डायरेक्ट लिंक दे दिया है, जहां से आप यूआईडी की वेबसाइट पे जाके यूआईडी की ऑफिशियल वेबसाइट पे माई आधार सेक्शन के भीतर जाके देखोगे तो आधार सर्विसेज में आपको रिट्रीव लॉस्ट और फॉरगेटन EID UID ये वाला लिंक मिल जाएगा, यानी कि इनरोलमेंट आईडी और यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर, आधार का नंबर अगर आपका मिस हो गया है तो आप इस ऑप्शन का उपयोग करके इसको फाइंड कर सकते हैं। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे कुछ इस तरीके का पेज आएगा, जहाँ पे आपको अगर अपना आधार नंबर फाइंड करना है तो यहाँ पे नाम डालोगे, मोबाइल नंबर डालोगे, कैप्चा कोड डालोगे, सेंड ओटीपी करोगे, आपको आधार नंबर आपका आ जाएगा, या फिर उसको आप जो है डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। और अगर आप इनरोलमेंट आईडी जानना चाहते हो, अगर आपका आधार जनरेट नहीं हुआ है तो यहाँ पे क्लिक करके आप जो है नाम से सर्च करके इनरोलमेंट आईडी जान सकते हो। तो मेरे केस में यहाँ पे मैं आधार नंबर जानना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे सबसे पहले आपको नाम डाल देना है। तो यहाँ पे उसके बाद आपको कैप्चा कोड डाल देना है। कैप्चा कोड पे क्लिक करने के बाद सेंड ओटीपी जैसे करोगे तो ओटीपी आपके मोबाइल नंबर जो भी रजिस्टर्ड है उस पर आ जाएगा। लेकिन दोस्तों ये ओटीपी तभी आएगा जब आपका मोबाइल नंबर या ईमेल एड्रेस इससे लिंक होगा, ठीक है। तो इन केस अगर आपके पास ये मोबाइल नंबर ईमेल आईडी नहीं है तो यहाँ पे रैंडमली आप डाल के जो भी आपके पास एग्जिस्टिंग घर पे मोबाइल नंबर थे वो डाल के चेक कर सकते हो कि वो नंबर आपका आधार से अगर लिंक होगा तो यहाँ पे सेंड ओटीपी हो जाएगा। तो इससे आपको कंफर्म हो जाएगा कि आपका इस नंबर से, इस आधार से, इस नाम से, इस नंबर से आपका आधार कार्ड बना हुआ है। तो कहीं भी इनरोलमेंट सेंटर पे जाके ये डिटेल बता के आप फिंगरप्रिंट से डाउनलोड करवा सकते हो। लेकिन अगर आपका नंबर लगा हुआ है तो सिंपली से यहाँ पे सबमिट करोगे और सबमिट करते ही आपका आधार नंबर जो है, अगर आपने आधार नंबर के लिए किया होगा तो आधार नंबर, अगर आपने EID यानी कि इनरोलमेंट आईडी के लिए किया होगा तो इनरोलमेंट आईडी आपके मोबाइल पे मैसेज आ जाएगी, जो भी नंबर आपने डाला था।
वहाँ पे जाके फिर आपको यहाँ पे डाउनलोड आधार जो माई आधार वाला होता है ऑप्शन, इस पर क्लिक करोगे और यहाँ पे आपको लॉगिन विद आधार ओटीपी ऐसा करके ऑप्शन आ जाएगा। अगर आपको नहीं पता तो यहाँ पे जाके माई आधार सेक्शन में आपको जो है डाउनलोड आधार का जो ऑप्शन दिया रहता है, यही माई आधार वाला पेज होता है, जहाँ से लॉगिन करके अब अपने आधार को डाउनलोड करने के साथ साथ इसमें आप जो है करेक्शन वगैरह भी कर सकते हो, डॉक्यूमेंट अपडेट भी कर सकते हो। तो यहाँ पे सिंपली से मैं अपना आधार नंबर डाल के लॉगिन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको आधार नंबर और ओटीपी की सहायता से लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे देखो आपको डाउनलोड आधार का ऑप्शन मिल जाता है, प्लस आपको एड्रेस अपडेट का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ से आप एड्रेस वगैरह भी अगर करेक्शन करवाना चाहते हैं वो कर सकते हैं। पीवीसी प्लास्टिक वाला कार्ड मंगाना चाहते हैं तो उसके लिए ऑर्डर कर सकते हैं। प्लस यहाँ पे आपको देखो बैंक सीडिंग और बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जहाँ से आप अपना ऑथेंटिकेशन की हिस्ट्री और पेमेंट हिस्ट्री वगैरह भी देख सकते हो। तो यहाँ पे मैं सिंपली से डाउनलोड आधार वाले पे क्लिक कर देता हूँ, जहाँ पे आपकी कुछ बेसिक डिटेल दिखाई जाएगी, जिसपे आपको डाउनलोड आधार पे सिंपली से क्लिक कर देना है। इतना करते ही आपका आधार डाउनलोड हो जाएगा, जहाँ पे आपको इसको जो है जो इस तरीके से पासवर्ड बताया गया है, यानी कि नाम के चार अक्षर और जन्म का वर्ष, इतना डाल के इस पीडीएफ को खोल लेना है और उसके बाद कुछ इस तरीके से आपका आधार कार्ड आपकी स्क्रीन पर डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपसे को वीडियो काफी अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करने के साथ सभी दोस्तों जरूर पहुंचाइएगा। अगर आपका कोई सुझाव है तो लिख के जरूर बताइएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।